Desi seasoning channel की तरफ से आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम Whirlpool 330 litre multi-door refrigerator का रिव्यू करेंगे। इस वीडियो में मैं इस फ्रिज से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन शेयर करूंगी, इसका प्रोज, इसका कॉन्स डिस्कस करेंगे और इस वीडियो के एंड में मैं फ्रिज का वारंटी डिटेल्स और इसका कॉस्ट आप लोगों को बताऊंगी, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। ये एक triple door fridge है। इस फ्रिज का हाइट अप्रॉक्स 6 फीट 2 इंचेस है। बॉडी काफ़ी अच्छी है। इस फ्रिज का बॉडी सेमी मिरर फिनिश्ड है। लुक इसका बहुत ही अट्रैक्टिव है। इस फ्रिज के अट्रैक्टिव लुक के लिए इस फ्रिज को 2015 में अवार्ड दिया गया था। ये फ्रिज एक 5 स्टार रेटेड फ्रिज है, यानी कि इस फ्रिज में आपका इलेक्ट्रिक कंजम्पशन एक CFL lights के कंजम्पशन से भी कम होगा। इस फ्रिज में पहले से ही इनबिल्ट स्टेबलाइजर है, इसलिए आपको एक्सटर्नली स्टेबलाइजर यूज करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। तो ये इस फ्रिज का सबसे बड़ा प्रोज है। ये फ्रिज टोटल 10 साल की वारंटी कवर करता है, जिसका डिटेल्स मैं आपको वीडियो के एंड में दूंगी। मैंने इस फ्रिज को Amazon.in से परचेज किया है, जिसका प्राइस से रिलेटेड इन्फो आपको वीडियो के एंड में मिलेगा। फ्रिज का डिलीवरी होने के 2 घंटा बाद मैंने फ्रिज को इंस्टॉल किया है। आप भी कभी भी अगर फ्रिज लो तो मेक श्योर फ्रिज डिलीवर होने के 2 से 3 घंटा बाद ही आप फ्रिज को ऑन करें, क्योंकि इसका कंप्रेसर ट्रैवलिंग के वजह से स्टेबल नहीं हो पाता है, तो कंप्रेसर को स्टेबल होने में 2 से 3 घंटे का टाइम लगता है। तो चलिए अब फ्रिज को ओपन करके इसके अंदर देखते हैं। जैसा कि मैंने आपको शुरू में कहा, ये triple door fridge है, तो मैं सबसे पहले इसका मिड जो सेक्शन है मैं आपको दिखाती हूँ। डोर ओपन करने के बाद आपको डोर में 3 रैक्स मिलेंगे। सबसे पहला रैक है इजी रैक। इजी रैक में आपको जैसे कि दिख रहा है, एग स्टोर करने के लिए एक ट्रे है जहाँ पे आप 8 एग्स एक साथ स्टोर कर सकते हो और साथ ही साथ कोई भी छोटे मोटे सामान भी आप यहाँ पे स्टोर कर सकते हो। इसके बाद आपको 2 बॉटल रैक्स मिलेंगे। ये वाले बॉटल रैक में आप कोई भी छोटे साइज़ के बॉटल स्टोर कर सकते हैं और इसके नीचे वाले बॉटल रैक में आप थोड़े बड़े साइज़ के बॉटल स्टोर कर सकते हैं। अब फ्रिज के अंदर से मैं आपको सबसे ऊपर वाला रैक दिखाती हूँ। ये रैक है डेली जोन।
क्योंकि ये फ्रिज नया है तो आपको सारे रैक्स में इस तरह के सेलो टेप दिख रहे होंगे, तो सिंपली आप इसे निकाल लीजिएगा। अब मैं आपको दिखाती हूँ डेली जोन में आप क्या रख सकते हो। डेली जोन में आप कोई भी डेयरी वाला आइटम यानी कि मिल्क हो गया, बटर हो गया, चीज़ हो गया, या फिर आप चाहो तो इसमें ब्रेड भी स्टोर करके रख सकते हैं। डेली जोन वाले रैक में आपको एक नॉब जैसा दिख रहा होगा जहाँ पे लिखा है हाई, मीडियम और लो, यानी कि आप इस नॉब के थ्रू डेली जोन वाले रैक का टेम्परेचर इजीली कंट्रोल कर सकते हो। ये डेली जोन वाला रैक बहुत ही आसानी से कुछ इस तरह से खुल जाता है और इसे आप बहुत ही आसानी से बंद कर सकते हो। इस फ्रिज में डेली जोन के अलावा और 3 रैक्स हैं। सारे रैक्स Toughened Glass के बने हुए हैं और ये मिड वाले रैक में फ्रूट्स रखने के लिए एक अलग ड्रॉयर सा बना हुआ है। ये रहा हमारा लास्ट रैक। लास्ट रैक के नीचे भी आप काफ़ी कुछ स्टोर कर सकते हो। और ये मिड वाले कंपार्टमेंट में आपको छोटे छोटे वेंट्स दिख रहे होंगे। इस वेंट्स के थ्रू पूरे फ्रिज में बहुत अच्छी तरह से ठंडी हवा सर्कुलेट होता है, जिसके लिए आपका खाना बहुत लंबे समय तक फ्रेश रहता है। और ये रहा एयर बूस्टर। एयर बूस्टर में बहुत ही ज़्यादा क्वांटिटी में ठंडी हवा सर्कुलेट होता है। और मिड कंपार्टमेंट में भी अलग से नॉब दिया हुआ है, जिससे आप मिड कंपार्टमेंट का टेम्परेचर कंट्रोल कर सकते हो। अब मैं आपको डीप फ्रीज़र की तरफ ले जाती हूँ। फ्रिज का मिडिल कंपार्टमेंट तो बड़ा था ही, इसका डीप फ्रीज़र भी काफ़ी स्पेशियस है। डीप फ्रीज़र में भी अलग से नॉब दिया हुआ है, जिसको ऑपरेट करके आप डीप फ्रीज़र का कूलिंग कैपेसिटी नॉर्मल या ज़्यादा कर सकते हो। साथ ही साथ एयर बूस्टर वाला सिस्टम यहाँ भी है, यानी कि एयर बूस्टर के थ्रू थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में ठंडी हवा सर्कुलेट होता है। ये रहा आर्कटिक फ्रेश, यानी कि यहाँ पे आप बर्फ़ जमा सकते हो और यहाँ पे अलग से आइसक्रीम ट्रे भी दिया हुआ है। और डीप फ्रीज़र के डोर में भी 2 रैक्स है, दोनों में ही आप फ्रोज़न फूड्स रख सकते हो, जैसे कि फ्रोज़न सब्जियाँ वगैरह, कुछ भी फ्रोज़न फूड्स आप इसमें रख सकते हो। अब सबसे एंड में आते हैं फ्रिज के सबसे नीचे वाले कंपार्टमेंट में। ये आपका वेजिटेबल रखने का एक सेपरेट कंपार्टमेंट है, बहुत ही स्पेशियस है। और इस फ्रिज की मुझे यही खास बात लगी कि वेजिटेबल रखने के लिए एक अलग से कंपार्टमेंट दिया हुआ है। वेजिटेबल कंपार्टमेंट के अंदर भी अलग से वेंट्स दिए हुए हैं, यानी कि आपके वेजिटेबल थोड़े लंबे समय तक फ्रेश रहेंगे। ज़्यादातर फ्रिज में वेजिटेबल रखने का जो बॉक्स है वो फ्रिज के जो मिड वाला हिस्सा है उसी में रहता है, यानी कि जहाँ पे हम लोग खाना रखते हैं। तो उससे क्या होता है ना कि जो कूलिंग जो है वो सब में डिवाइड हो जाता है, जिससे आपके सब्जियाँ बहुत जल्दी ख़राब होने के चांसेस रहते हैं। तो इस फ्रिज की मुझे ये सबसे अच्छी बात ये लगी कि इन्होंने वेजिटेबल स्टोर करने के लिए एक अलग से कंपार्टमेंट दिया हुआ है, जिससे आपका वेजिटेबल थोड़े लंबे समय तक फ्रेश रहेंगे।
ये वेजिटेबल कंपार्टमेंट बहुत ही आसानी से ओपन होता है और बहुत ही आसानी से बंद भी हो जाता है। व्हर्लपूल वालों ने फ्रिज के लिए एक अलग से बुकलेट दिया है जिसमें फ्रिज से रिलेटेड आपको सारे इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा, इंक्लूडिंग Warranty card कि फ्रिज को आप कैसे मेंटेन करके रखोगे, इसका सेफ्टी प्रिकॉशंस वगैरह सब आपको यहाँ पे मिल जाएगा। बेसिकली इस फ्रिज को परचेज़ करते टाइम आपको फ्री इंस्टॉलेशन सर्विस मिल जाएगा, बट मैंने ये सर्विस लिया नहीं है इस वक्त। मैंने ये बुक के थ्रू ही फ्रिज को इंस्टॉल कर लिया है और मैं भी आपको यही सजेस्ट करूँगी कि अगर आप फ्रिज को खुद से इंस्टॉल कर रहे हो तो एक बार इस बुक को ज़रूर देख लीजिएगा। अब इस मैनुअल के आपको एंड में मिल जाएगा इसका Warranty card का डिटेल्स। इस फ्रिज में आपको टोटल 10 साल का वारंटी मिलेगा, जिसमें से 1 साल आपको फ्रिज के ऊपर वारंटी, यानी कि 1 साल के अंदर आपको फ्रिज में जो भी खराबी होता है आपको फ्री में व्हर्लपूल वाले रिपेयर करके दे देंगे। और फ्रिज के कंप्रेसर मशीन में आपको टोटल 10 साल का वारंटी मिलेगा। तो कंबाइंडली आपको 10 साल के वारंटी में से 1 साल आपको टोटल फ्रिज में वारंटी मिल रहा है, यानी कि आपका फ्रिज में कुछ भी अगर फॉल्ट आता है तो आपको फ्रिज फ्री में इन लोग रिपेयर करके दे देंगे। और मैनुअल के बिल्कुल बैक में आपको व्हर्लपूल के सारे अप्लायंसेस के रेंज देखने को मिलेंगे। अब मैं इस फ्रिज का प्राइस रिवील करने वाली हूँ। जैसा कि मैंने वीडियो के बिगनिंग में कहा था, ये फ्रिज मैंने Amazon.in से ऑनलाइन परचेज़ किया है। इस फ्रिज का मार्केट प्राइस है अप्रॉक्स 42,000, लेकिन मुझे ये बहुत अच्छे डिस्काउंट में मिल गया है। मुझे इसके लिए बस पे करना पड़ा है ओनली 31,000। तो अगर आप इस रेंज में एक अच्छा फ्रिज खरीदने का सोच रहे हैं तो आप whirlpool Multi-Door refrigerator को अपने विश लिस्ट में ज़रूर शामिल कर सकते हैं। अब मैं आपको डिटेल्स में इसका पॉजिटिव पॉइंट्स बताऊंगी, उसके बाद मैं इसका नेगेटिव पॉइंट डिस्कस करूंगी। सबसे पहले मैं आपको इसका प्रोज बताती हूँ। ये फ्रिज अपने कॉस्ट के हिसाब से बजट फ्रेंडली फ्रिज है। ये फ्रिज Frost Free फ्रिज भी है, यानी कि आपको अलग से यानी कि मैनुअली डीफ्रॉस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। इसके अंदर स्टेबलाइज़र पहले से यानी कि इनबिल्ट स्टेबलाइज़र का फैसिलिटी दिया हुआ है। ये एक 5 स्टार फ्रिज है, यानी कि इसका जो इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन है वो बहुत ही कम है, एक CFL light के इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन से भी कम। क्योंकि ये triple door fridge है और दोनों कंपार्टमेंट्स में अलग से टेम्परेचर कंट्रोल नॉब दिया हुआ है।
फ्रिज के मेन कंपार्टमेंट और डीप फ्रीजर में अलग से एयर बूस्टर का सिस्टम भी है। और फ्रिज का सबसे बेस्ट पॉइंट ये है कि फ्रिज में अलग से वेजिटेबल स्टोरेज बॉक्स दिया हुआ है। फ्रिज का लुक बहुत ही अट्रैक्टिव है। इसके लुक के लिए फ्रिज को ऑलरेडी 2015 में अवार्ड मिला हुआ है। इसका बॉडी बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। इस फ्रिज में आपको टोटल 10 साल का वारंटी मिल जाएगा। मैं इस फ्रिज को पूरा एक दिन यूज़ करके देखी हूँ और मुझे इस फ्रिज में ये अच्छा लगा कि इस फ्रिज का कूलिंग सिस्टम बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। अब बात करते हैं फ्रिज के नेगेटिव पॉइंट्स पे। फ्रिज में मुझे सारा चीज़ अच्छा लगा, बस 2 पॉइंट मेरे हिसाब से नेगेटिव है। पहला, फ्रिज का जो लाइट है यानी कि इंटरनल लाइट थोड़ा सा और स्ट्रॉन्ग होना चाहिए था। और इसका दूसरा नेगेटिव पॉइंट ये है कि फ्रिज के डोर के बाहर एक पावर इंडिकेटर का ऑप्शन होना चाहिए था, जिससे हमें ये पता चलता कि फ्रिज में पावर सप्लाई ठीक ठाक से हो रहा है या नहीं। तो ओवरऑल मुझे फ्रिज अपने प्राइस के हिसाब से बहुत ज़्यादा ही अच्छा लगा। तो ये रहा हमारा आज का whirlpool triple door fridge का रिव्यू। इसके नेक्स्ट वीडियो में हम इस फ्रिज को ऑर्गेनाइज करने का एक वीडियो अपलोड करेंगे, जिसके लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो I hope आपको आज की हमारी ये रिव्यू वीडियो अच्छी लगी होगी। तो आप हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। आपका इस फ्रिज से रिलेटेड कोई भी डाउट हो या आपका कोई फीडबैक हो, आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो और एज यूजुअल हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो बहुत जल्द मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।